Small cap segment small cap segment mutual fund की वो स्कीम है जिसका कम से कम 65 percent assets small cap equity stock में इन्वेस्ट करता हो। ये कम से कम की सीमाएँ हैं, अधिकतम सीमाएँ इसकी 100 परसेंट है। और smallcap स्टॉक के बारे में जहाँ तक बात करें, वो वो इक्विटी स्टॉक्स होते हैं जो मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से दो सौ इक्यावन, टू फिफ्टी फर्स्ट पोजीशन से 500 पोजीशन तक जो जो स्टॉक्स होंगे वो सारे stock small cap segment, small cap stock कहलाएँगे। और एक ऐसा सेगमेंट है जिसमें रिटर्न के साथ साथ दूसरे सेगमेंट यानी largcap और मिड कैप और लार्ज एंड मिड कैप से अधिक का रिटर्न भी है और अधिक रिस्क भी इन्वॉल्व है। आज हम चर्चा करेंगे उन mutual fund, mutual fund scheme, small cap mutual fund scheme की जिन्होंने अपनी रकम दो वर्ष, तीन वर्षों में दोगुने कर ली और दस वर्षों में दस गुना से अधिक कर ली। और इसके साथ साथ एक चीज और देखेंगे कि यदि आपने इन फंड्स में यदि रेगुलर प्लान में इन्वेस्ट किया होगा और डायरेक्ट प्लान में इन्वेस्ट किया होगा तो 10 वर्षों के अंतराल में जो कॉर्पस का डिफरेंस है वो डिफरेंस कितना हो जाएगा, जिससे आपको ये स्पष्ट हो जाएगा कि रेगुलर प्लान और डायरेक्ट प्लान में इन्वेस्ट करने के क्या फायदे हैं और क्या घाटे हैं। यदि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए, इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। कुछ चीज़ें अच्छी लगी हो कमेंट करके बताएँ, कुछ चीज़ें अच्छी नहीं लगी हो इसके बारे में जरूर बताएँ। और यदि आप पहली बार हमारे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और बगल में बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हमारे सभी नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। astound taxfin में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम डीएम झा है। इस एनालिसिस में हमने फंड को शॉर्टलिस्ट करने के लिए फर्स्ट स्टेप में उन सारे फंड्स को शॉर्टलिस्ट किया जिनका तीन साल में रकम दोगुनी या उससे अधिक हो गई है, और फिर दूसरे स्टेज में हमने उस फंड को शॉर्टलिस्ट किया जिनका रकम दस वर्षों में दस गुनी से अधिक हो गई हो। और इन दोनों शॉर्टलिस्ट जो फंड किए इसमें फिर हमने कॉमन फंड को शॉर्टलिस्ट किया और फाइनली हमें वो फंड्स मिले जिनका तीन वर्षों में रकम दो गुनी और उन्हीं फंड का दस वर्षों में रकम दस गुनी से अधिक हो गई है। और इसके लिए हमने जब तीन वर्ष में फंड को शॉर्टलिस्ट किया तो तीन वर्ष के, के आज के दिन में तीन वर्ष से पुराने पूरे 21 फंड्स हैं, जिसमें से 20 फंड्स ऐसे हैं जिनकी रकम तीन साल में दोगुनी हो गई है। और आज के दिन में वैसे फंड्स जो 10 साल से अधिक पुराने हैं वो केवल 10 हैं और उसमें से तीन फंड ऐसे हैं जिनकी रकम दस साल में दस गुने से अधिक हो गई। और उस और वो तीन फंड जो हैं, वो फंड है निपॉन इंडिया का स्मॉल कैप, एसबीआई का स्मॉल कैप और डीएसपी का स्मॉल कैप। और जब हम बात करते हैं तीन वर्षों के अंतराल में रेगुलर और डायरेक्ट में, तो हम हम मान के चलते हैं यदि हमने एक लाख रुपए आज से पूरे तीन साल पहले जमा किए होते तो निप्पॉन के रेगुलर में ये आज दो लाख उनासी हजार छह सौ अस्सी रुपये हो जाते, एसबीआई में करते तो दो लाख बाईस हजार तीस रुपये होते और डीएसपी में करते तो दो लाख तैंतीस हजार दो सौ साठ रुपये होते, जबकि यदि डायरेक्ट में करते तो दो सतासी एक सौ पचास निप्पॉन के होते, एसबीआई के दो उनतीस एक सौ दस होते और डीएसपी में ये अमाउंट बढ़ के दो उनतालीस पाँच सौ पचास हो जाती। और यदि इन्हीं, जैसे मैंने कहा कि यही वो तीन फंड हैं जिनका तीन साल का तीन साल में रकम दो गुनी से अधिक और दस साल में रकम दस गुनी से अधिक हो गई है। अब यदि इन्हीं फंड का परफॉर्मेंस यदि टेन ईयर के अंतराल में देखते हैं रेगुलर और डायरेक्ट में, तो हम पाते हैं कि निप्पॉन का यदि रेगुलर में दस साल पहले यदि एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए होते तो आज के दिन में ये तेरह लाख चौवन हजार चार सौ सत्तर होते, जबकि डायरेक्ट में ये चौदह लाख नब्बे हजार आठ सौ बीस हो जाते। एसबीआई में ये ग्यारह लाख पंद्रह हजार तीन सौ तीस रुपए होते, जबकि डायरेक्ट में ये बारह लाख बहत्तर हजार तीन सौ नब्बे रुपए होते और डीएसपी में ये रकम बढ़ के दस लाख पंद्रह हजार छह सौ साठ रुपये हो जाते और यदि डायरेक्ट में करते तो ये दस लाख बानवे हजार सात सौ साठ रुपये हो जाते। अब यदि हम बात करें, जैसे कि मैंने पहले चर्चा की थी कि ये तीन फंड ऐसे हैं जो तीन साल में दो गुने और दस साल में दस गुने से अधिक हो गई है। और यदि दस साल के रेगुलर और डायरेक्ट का कंपेयर करें कि यदि रेगुलर में करते तो और डायरेक्ट में करते तो कितना का डिफरेंस होता, तो हम देखते हैं ये डिफरेंस निप्पॉन में एक लाख पैंतीस हजार पांच सौ दस रुपए का फायदा होता यदि आप डायरेक्ट में करते। यदि एसबीआई की बातें करें तो पंद्रह लाख एक लाख संतावन हजार साठ रुपए का फायदा होता यदि हम डायरेक्ट की बातें करें, और यदि हम डीएसपी में करते तो ये फायदा बढ़ के सत्तर हजार एक सौ रुपये हो जाते। अब ये देखें, इसमें देखने वाली बातें ये हैं कि रेगुलर में रेगुलर में सबसे अधिक जो एप्रिसिएशन है 10 साल के टेन्योर में वो है निप्पॉन इंडिया में, उसके बाद स्टेट बैंक में है और उसके बाद डीएसपी में है। जबकि थ्री ईयर के टेन्योर में हम देखते हैं कि एक नंबर पे निप्पॉन है, दो नंबर पे डीएसपी है और तीन नंबर पे एसबीआई है। अब एक चीज और देखने वाली बातें, यदि दस यदि टेन ईयर्स के बारे यदि बातें करें तो हम देखते हैं कि डिफरेंस जो है यदि डायरेक्ट में करते तो हमें एक लाख पैंतीस हजार पांच सौ दस रुपये का फायदा होता निप्पॉन में और ये फायदा बढ़ जाता हमारा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में एक लाख संतावन हजार जीरो साठ, जबकि इसका रेगुलर में जो इसका रिटर्न है ये ग्यारह लाख पंद्रह हजार तीन सौ तीस रुपए हैं और उसी हिसाब से डायरेक्ट में बारह लाख बहत्तर हजार तीन सौ नब्बे रुपए है। इन दोनों का मतलब क्या, जबकि रिटर्न जो है ये निप्पॉन का अधिक है, लेकिन डायरेक्ट और रेगुलर की बातें करें तो हमें लगता है कि स्टेट बैंक में अधिक फायदा होता यदि हम डायरेक्ट में करते। इसका मतलब एक चीज तो स्पष्ट है कि निप्पॉन और स्टेट बैंक में जो डिफरेंस है रेगुलर और डायरेक्ट का, एसबीआई में डिफरेंस अधिक है, मतलब डायरेक्ट और रेगुलर में जो डिफरेंस है एक्सपेंसेस रेशियो का या ब्रोकरेज का वो अधिक का है, जबकि निप्पॉन में ये कम का है। इसका मतलब स्टेट बैंक में जो डिस्ट्रीब्यूटर का कमीशन है इन कंपेरिजन टू निप्पॉन ये अधिक है, मतलब यहां जो डिस्ट्रीब्यूटर का कमीशन है State Bank of India small cap fund में वो अधिक है in comparison to Nippon India small cap fund. अब चर्चा करते हैं इस पूरे एनालिसिस के बेसिस पे ये हमें समझ में आ गया कि निप्पॉन, एसबीआई और डीएसपी पिछले तीन साल में और पिछले दस साल में उन्होंने काफी बेहतर रिटर्न दिया है। हालांकि जैसे कहा जाता है कि investment in mutual fund is subject to market risk, please go through the document carefully before investing. इसका मतलब ये हमने केवल परफॉर्मेंस की बातें की हैं, इसमें इन्वेस्ट करने के पहले इसका रिस्क फैक्टर भी देखना जरूरी है, इसे भी आप देख लें।